नमस्कार मित्रों, history with doctor T K Shukla channel के अंतर्गत अब हम एक नई श्रृंखला जारी कर रहे हैं। आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष पर सरकार आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रही है और इस महोत्सव के कार्यक्रम में जो अनसंग हीरोज हैं, ऐसे अनाम शहीद जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, लेकिन किन्हीं कारणों बस लोगों से रूबरू होने को उनको मौका नहीं मिला या लोग उनके नाम को नहीं जानते हैं, ऐसे वीरों की बलिदान की गाथा को सरकार सामने लाना चाह रही है। और उसी क्षेत्र में मेरा एक छोटा सा प्रयास है कि ऐसे अनाम शहीदों से आपको परिचित कराया जाए और उनके योगदान से आप परिचित हो सकें। तो उसी श्रृंखला के अंतर्गत आज मैं सबसे पहले प्रारंभ कर रहा हूं तात्या भील। भील समुदाय, जनजातीय समुदाय का वो नायक जिसके योगदान से बहुत से लोग अपरिचित हैं। मालवा और निमाड़ क्षेत्र का वो धरती का लाल जिसका एक बड़ा योगदान था और विशेष करके 10 वर्षों के दौरान उसने ब्रिटिश सरकार को एक प्रबल चुनौती दी। एक ऐसा क्रांतिकारी, एक ऐसा राष्ट्रनायक, एक ऐसा लोकनायक जो मालवा की मिट्टी से निकला था, मध्य प्रदेश के खंडवा जिले का रहने वाला था, जो उस समय पूर्वी निमाड़ क्षेत्र के अंतर्गत आता था। खंडवा जिले की एक तहसील है पंधाना, उस पंधाना तहसील में गांव बड़दा का ये रहने वाला था। तात्या भील एक ऐसा लोकनायक जिसको कि रॉबिन हुड ऑफ इंडिया के नाम से जाना गया। जनजातीय समुदाय का एक ऐसा अमर नायक जिसको कि लोग मामा के नाम से जानते थे, जो ब्रिटिश सरकार के लिए एक प्रबल चुनौती था। और जब इसको गिरफ्तार किया गया तो न्यूयॉर्क टाइम में एक खबर छपी कि रॉबिन हुड ऑफ इंडिया को गिरफ्तार किया गया। तो ब्रिटिश समाचार पत्रों ने इसको रॉबिन हुड से तुलना किया, जो अंग्रेजी शासन के अन्याय के विरुद्ध, अंग्रेजी शासन के अत्याचार के विरुद्ध गरीबों को न्याय दिलाने के लिए लड़ता रहा और अपनी समानांतर सरकार इसने मालवा और निमाड़ क्षेत्र में स्थापित की। गुरिल्ला युद्ध करता था, आदिवासी समुदाय से था, तीर धनुष के हथियार थे या पारंपरिक हथियार जो आदिवासी समाज में इस्तेमाल होते थे, धारिया या फलिया उसे कहा जाता था। अद्भुत निशानेबाज, बहुत सुंदर निशानेबाज, बहुत फुर्तीला। बाद में इसने बंदूक भी चलाना सीख लिया। तो तीरंदाजी के साथ साथ दांव का प्रयोग करना, फलिया का प्रयोग करना और बंदूक से सटीक निशानेबाजी करना इसके विशेष गुण थे। और तात्या भील ने अपनी पूरी ताकत से ब्रिटिश अन्याय का, ब्रिटिश साम्राज्य का विरोध किया।
करता क्या था? ये छापा मार युद्ध करता था और छापा मार युद्ध करके अंग्रेजी सरकार के खजाने को लूटता था और उसको फिर गरीबों में बांट देता था। अपनी दानवीरता के लिए, अपनी उदारता के लिए, गरीबों की मदद करने के लिए ये बहुत मशहूर था। तो तात्या भील ने जब अंग्रेजी सरकार का विरोध करना चालू किया, उससे पहले जरा हम जान लेते हैं कहाँ का निवासी था। तहसील पंधाना, जिला है खंडवा, ग्राम बड़दा, यहां इसका जन्म हुआ था 26 जनवरी 1840 में इसका जन्म हुआ। जब ये बालक से बड़ा हुआ उसी समय से इसमें नेतृत्व क्षमता का गुण था, बहुत बहादुर था, बहुत निशानेबाज था और नेतृत्व क्षमता के गुण ने इसको भील समुदाय का नायक बना दिया। पहली बार इसको अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध गलत व्यवहार करने के कारण 1874 ईस्वी में गिरफ्तार किया गया, प्रथम गिरफ्तारी। और दोष इसका कि अंग्रेजी सरकार के साथ इसने मिसबिहेव किया है। बाद में जो अंग्रेजी पुलिस थी, कई छोटे-छोटे अपराधों के मुकदमे इसके सर उसने मढ़ दिए। इसका जीवन धीरे-धीरे ब्रिटिश सरकार की नजरों में एक आपराधिक प्रकृति के व्यक्ति का जीवन हो गया। इसको बार-बार पुलिस परेशान करने लगी। ब्रिटिश सरकार के इस अत्याचार से बचने के लिए अब इसने मालवा और निमाड़ क्षेत्र के उन जंगलों का सहारा लिया। अपनी इसने भील समुदाय की टोली इकट्ठा की और ब्रिटिश सरकार तथा होलकर जो रियासत बगल में स्थित थी, उस दोनों रियासतों के यहां ये छुटपुट घटनाएं करने लगा और साथ-साथ ब्रिटिश खजाने को लूटने लगा। कई बार ब्रिटिश खजाने को लूट करके ये होलकर स्टेट में जाकर के छिप जाता था। पहली गिरफ्तारी के बाद अपराध की श्रृंखला चालू हो गई और उस ब्रिटिश खजाने को लूट करके तात्या भील या मामा गरीबों में बांटता रहा। दूसरी बार इसको 1878 में गिरफ्तार किया गया।
लेकिन इस बार केवल तीन दिन तक ये जेल में रह पाया। अंग्रेजी जेलें इसको बहुत दिन तक अपने अंदर नहीं रख सकी। तात्या भील को उस जेल में ही एक मित्र मिला, उसका नाम था दोल्या भील। दोल्या भील के साथ इसने जेल से भागने की योजना बनाई और तीन दिन के अंदर ही जेल तोड़ करके दोनों साथी भागने में कामयाब हुए। हुआ क्या कि इसको पेशी के लिए ले जाया जाना था और ब्रिटिश सरकार इसको काले पानी की सजा देना चाहती थी। दोल्या और तात्या भील ने मिलकर के जो योजना बनाई, जो इसको ले जा रहे पुलिसकर्मी थे, उन पुलिसकर्मियों में से एक को इसने मजबूती से पकड़ लिया। दोल्या भील ने जेल की सलाखों को तोड़ा और उसी पुलिसकर्मी की वर्दी को पहन करके दोल्या भील पुलिस के वेश में जेल के मुख्य द्वार से बाहर आ गया और तात्या उसको जेल की कोठरी में घायल करके डाल करके और बाउंड्री वाल कूद करके जेल की बाउंड्री से निकल भागा और इस प्रकार तीन दिन के अंदर ही ये बाहर आ गए। और ये 1878 से लेकर के 1889 के बीच, 1878 टू 1889, इस बीच इसने ब्रिटिश सरकार के विरोध में लगातार वारदात करता रहा, ब्रिटिश सरकार को छकाता रहा। ब्रिटिश सरकार इसका कुछ भी नहीं कर पाई और ब्रिटिश सरकार के लिए प्रबल चुनौती निमाड़ क्षेत्र में बढ़ गया। तात्या भील की वारदातें बढ़ती जा रही थी, तात्या भील को गिरफ्तार करना मुश्किल हो रहा था। ऐसे में इसके एक विश्वस्त साथी को यह कह करके कि तात्या भील को माफ कर दिया जाएगा और उस विश्वस्त साथी के धोखे में आकर के ये अंग्रेजी सरकार के साथ वार्ता करने लगा और इसी बीच हाजी जसरुल्ला खां यूसुफ जाई नाम का एक व्यक्ति था, उसने इनको गिरफ्तार कर लिया। किसने गिरफ्तार किया? हाजी जसरुल्ला खां यूसुफ जाई। हाजी जसरुल्ला खां यूसुफ जाई ने इनको 10 नवंबर 1889 को गिरफ्तार कर लिया। 10 नवंबर 1889 को गिरफ्तार किए गए और इसके बाद न्यूयॉर्क टाइम में वो खबर छापी गई, Robin Hood of India Tatya Bhil को ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार कर लिया। तात्या भील को गिरफ्तार कर दिया गया और इनको इंदौर की जो सेंट्रल जेल थी उसको उस समय कहते थे Central India Agency jail. Central India Agency jail Indore में इसको रखा गया।
Central India agency jail. ये कहाँ थी? इंदौर। लेकिन ब्रिटिश सरकार की मंशा तो इसको फांसी पर चढ़ाने की थी। ब्रिटिश सरकार ने तात्या भील या मामा को इंदौर से जबलपुर लाई और वहां 4 दिसंबर 1889 को इस माटी के लाल को फांसी दे दी गई। 4 दिसंबर 1889। इसकी लोकप्रियता इतनी ज़्यादा थी कि ब्रिटिश सरकार ने इसके शव को भील समुदाय के लोगों को नहीं दिया और इसके शव को ब्रिटिश सरकार ने मध्य प्रदेश में पाताल पानी रेलवे स्टेशन के पास रेलवे लाइन के किनारे फेंक दिया। भील समुदाय में ये पता लगा कि तात्या भील को फांसी देकर के उसके शव को पाताल पानी स्टेशन के पास फेंका गया है। पाताल पानी के पास भील समुदाय की बड़ी भीड़ इकट्ठा हो गई और उन्होंने अपने अमर नायक को, अपने लोकनायक को अंतिम विदा दी। आज भी पाताल पानी के पास इनकी समाधि है। आज भी भील समुदाय के लोगों द्वारा इनकी समाधि पर इनका काठ का पुतला बना करके उसको एक पवित्र स्थान के रूप में पूजा जाता है। तो ये कहानी थी मित्रों तात्या भील के असीम योगदान की। कई ऐसे अनसंग हीरोज हैं जिन्होंने बढ़ चढ़ करके भागीदारी दी और स्वतंत्रता दिलाने में अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया। आवश्यकता है उनको जानने की, उनके संकल्पों के भारत को साकार करने की। ऐसे और अनाम शहीदों की कहानियों के साथ मिलते रहेंगे इस श्रृंखला में। वीडियो देखिए, चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब भी करते रहिए और आपके जो प्रतिक्रियाएं हैं वो हमारे लिए बड़ी महत्वपूर्ण हैं। धन्यवाद मित्रों।